सोलन के आंची पंचायत में परिवार के आपसी लड़ाय के चलते चार लोग घायल हुए है जिनका इलाज सोलन के शेत्री अस्पताल सोलन में चल रहा है जानकारी के अनुसार आंची के परदान गरीब दाश के बेटे उनकी पत्नी वबहू पर उन्ही के भाईन के बेटे विनोध कुमार द्वारा जानलेवा हमला किया गया जिसमें चार लोग घायल हुए है घायलों में लक्षमी को गंभी रूप से चोट आई है बताया जा रहा है कि विनोध कुमार ने अपनी पत्नी चमपा देवी को पूरी तरह से पीटा उसने डंडे दरातवा पत्थरों से इन पर हमला किया एम्बलेंस की मदद से घायलों को शेत्री अस्पताल पहुचाया गया जहां उनका इलाज चल रहा है पुलिस कारवाही में जुटी है घायलों की मांग है की हमला करने वाले विनोध कुमार पर सक्त से सक्त करवाही की जाए जागे भी मेरा आप पे मारा बंथर फिर मख्मी के सीर पे मारा पपा के मारा पच्चो को फैंका उठाके पर अपनी पत्ली को तो भूत मारा द्राट से डंडे से हर चीज से मारा उसे अपने प्रोस में दोड़ के गए तो दौनों पर एक द्राट लेखे को पत्थर लेखे आपने मेसी से को मारा उसके बाद हमारे चाची जी और लक्सनी जंदर इनको बहुत होरे तरिक्के से मारा प्रधान जी है हमारे जवान जी के उनको द्राट से लेकर पिच्छ नेशन न्यूस के लिए सोलन से ब्यूरो रपोर्ट